मैंने लिया है एक कप गेहूँ का आटा, उसमें मैं लूँगी दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। फिर मैं डालूँगी इसमें आधा चम्मच नमक, फिर मैं इसे सान लूँगी। सानने के बाद मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच रिफाइंड ऑयल ताकि हमारा डो जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। अब मैं इसे रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। इतनी देर मैं लूँगी एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने लिया है एक चम्मच रिफाइंड ऑयल, उसमें मैंने लिया है कच्चा प्याज और हरी मिर्च। फिर मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच खटाई। फिर मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच चिली फ्लेक्स। अब मैं इसे अच्छी तरीके से मिला दूँगी। अब मैंने इसमें लिया है आलू। आलू मैंने दो मीडियम साइज़ आलू को उबाल के चूर लिया था। अब मैं आलू को अच्छी तरीके से इसमें मिला दूँगी। फिर मैं इसमें डालूँगी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती को भी अच्छी तरीके से इसमें मिला दूँगी। अब हम आएंगे अपने डो की तरफ। डो का मैंने छोटा सा एक लोइया बना लिया है। इसे मैं रोटी की तरह बेल लूँगी। बहुत बड़ा साइज़ नहीं बनाना है, छोटा सा मीडियम साइज़। अब मैं इसे तावा पे तीस तीस सेकेंड के लिए दोनों तरफ सेक लूँगी। ये अभी कच्चा ही है, अभी मैं इसे फिर से सेकूँगी। अब मैं इसमें टमाटो केचप फैला दूँगी अच्छी तरीके से। फिर मैं इसमें अपना मसाला डाल दूँगी जो मैंने आलू का बनाया है। अब हम डाल देंगे थोड़ा सा उसमें से चीज़, मोज़रेला चीज़ मैंने डाला है। अब हम इसे तवा पे अच्छी तरीके से सेकेंगे। मैंने तवा पे थोड़ा घी लगा दिया है। अब मैं अपने टैकोस को इस पे डाल के अच्छी तरीके से चारों ओर सेक लूँगी। देखिए हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है।